दोस्तों Jio ने अपना Jio Giga Fiver इंडिया में लांच कर दिया, बताया है कि इंडिया में नमबर वन उपरेटर है और वर्ल्ड में नमबर टु अपरेटर है, इन्हों ने एक ब्रॉड ब्राद बेंड को यूज करता है, इत्ती सारी चीजे कर दिये जो इन्हों ने अपने बताय से connect कर रहे हैं और अपने net से चलाना चाहेंगे दूसरा इन्होंने home broadband को इस तरह के से स्थमाल किया है कि यह हमें one gbps की speed देंगे और इन्होंने landline phone भी दिया है उसमें टीवी से आपको video calling भी दिये जियो setbox मिला है जिसमें आप game खेल सकते सिन्वा टीवी जो करना आप कर सकते हैं डाटा की help से और setbox के थ्रूँ यह सब होगा फिर इन्होंने तीसरा बताया है कि mixed reality बनाई है यानि कि virtual reality को add करा है और augmented reality को add करके mixed reality बनाया है जिससे आप shopping भी कर सकते हैं गेम खेल सकते क्या कुछ नहीं कर सकते तो दोस्तों जीओ गीगा फाइव सेप्टेंबर से commercially available हो जाएगा और इस दिन इनको तीन साल पूरे हो जाएंगे तो उन्होंने कई सी सारे simple traffic plans बताए हैं जैसे कि आपको 100 Mbps मिलेगी जो कि अमेरिका में 90 Mbps देते हैं पर हमें इंडिया में 100 Mbps तक मिलेगी जिसको आप 1 Gbps तक expand कर सकते हैं और minimum cost 700 बताएगी है और total cost 10,000 तक भी जा सकती है first day first show आपको देखने को मिलेगा किसी भी movie का पर यह कैसे implement करेंगी यह पता क्योंकि 2020 में आएगा और broadband से यह बताया गया कि आपके इतनी चीजों को कैसे कैसे कर सकते हैं आप एक broadband को कैसे कितने तरीके से कितनी अलग तरीके से इसको एक जगे पर यूज कर सकते हैं यह जी उने बताया है और इनको इसको काफी अच्छे से इंप्लिमेंट कर रहा है तो दोस्तो अगर आपको इसकी फुल टीटेल से तो इसको भी लॉंच होना है 5 सप्टेंबर को इसके बाद आपको पूरी डीटेल मिल जाएगी तो दोस्तो इन सारी डीटेल के लिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब करके मैं आपको सबसे पहले अपके मैं आपको इसके बाल को सबस्क्राइब दोस्तो चैनल को इसकी बाल को सबस्क्राइब करेंट करेंटर कर दोस्तोंते शॉल एथ, कर रहा है तोस्तोंते है